रूस के साथ युद्ध में शामिल उक्रेन के सहयोगी नेटो देश काफी कन्फ्यूज लगते हैं नेटो देशों की तरब से अलग-अलग समय में अलग-अलग बयान आते हैं और यही वज़ा है कि युक्रेन की मदद में नेटो देशों का मजबूत सायोग नहीं दिखता जिसका खामियाजा युक्रेन भुगत रहा है और रूस इस आउसर का फायदा उठा रहा है दरसल नेटो देश ना तो खुलकर युक्रेन की मदद के लिए लामबंध हो रहे हैं और नहीं मदद से पीछे अटने की गोशना कर रहे हैं लेकिन समय समय पर वो दबी जुबान में युक्रेन की मदद से पीछे अटने की अपनी मजबूरियां गिनाते रहते हैं जर्मनी और पॉलेंड के बाद अब एक अन्य नेटो देश हंगरी ने यूक्रेन की मदद का विरोध किया है नेटो महासचीव जिन्स स्टोल्टेंटबर्ग द्वारा यूक्रेन के लिए शुरू की गई पांच साल की फंडिंग रणनिती के विरोध में हंगरी के विदेश मंत्री पीटर सिजार्टो ने कहा कि हंगरी यूक्रेन को वित्वपोशित करने की सौ अरब डॉलर की पंच वर्षिय नेटो योजना का विरोध कर रहा है मंत्री ने ये बात पैरिस में आर्थिक सहयोग और विकास संगठन OECD देशों की मंत्री अस्तरी बैठक के लिए जाने से पहले गुरुवार को कही दरसल इस सप्ता की शुरुवात में मंगलवार को महासचीव जेंस स्टोल्टेनबर्ग ने नेटो के सदसे देशों को सौ अरब डॉलर जुटाने का प्रस्ताव पीश किया नेटो ने इस फंड को युद पर खर्च करने की युजना बनाई है अब ये धन पांच वर्षों में कठा किया जाना है तो इसका एक मतलब और निकाला जा रहा है कि कहीं न कहीं नेटो को पांच साल तक युद दिया शत्रुता की उम्मीद है इस पर सिजार्टो का कहना है कि हंगरी इस पहल का विरोध करेगा और युक्रेन को हत्यार देने या उसके सैनिकों को ट्रेनिंग देने में शामिल नहीं होगा सिजार्टो की माने तो ये अभी बादचीत का विशह है और आने वाले हफतों में बादचीत के दौरान हंगरी इस पागलपन से दूर रहने और सो अरब डॉलर रिकठा करने और नए यूरोप से बाहर ले जाने के अधिकार के लिए लड़ेगा सिजार्टो ने बताया कि हंगरी किसी भी चीज से पहले अपने लोगों की सुरक्षा को प्राथ मिक्ता देता है और यूद से बाहर रहने की पूरी कोशिश करेगा हंगरी की राए ये है कि यूद को केवल बादचीत के जरिया ही हल किया सकता है सिजार्टो ने ये भी आग्रह किया कि यूरोप में युद के इस पागलपन को रोका जाना चाहिए उन्होंने कहा कि हम नए विश्व युद के खत्रे और परमाणु युद की तैयारियों को नजर अंदाज नहीं कर सकते हंगरी ने नेटो में युकरेन को शामिल किये जाने का भी सारवजनिक रूप से विरोध किया है जबकि नेटो में शामिल होना लंबे समय से युकरेनी नेत्रतों के प्रमुख लक्षों में से एक रहा है यूतिक के मैदान में पहले से ही कमजोर हो चुके यूकरेन के लिए हंगरी का फैसला उसे और निराश करने वाला है हाला कि उसे हाली में अमेरिकी मदद की मन्जूरी मिल गई है लेकिन बड़ा सवाल ये भी है कि यूकरेन उस मदद के भरो से कब तक रूस का मुकाबला कर पाएगा क्योंकि यूकरेन को सैनि हतियारों के साथ ही सैनिको की भी भारी जरूरत है क्योंकि यूकरेन बड़ते है